Hello all, welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर Social Science, आज आपके लिए लेकर आई हूँ continued video of Popular Struggles and Movements, जिसमें हम बात करने वाले हैं Sectional Interest Groups और Public Interest Groups के बारे में, है ना। तो हमने पिछले वाला जो वीडियो था उसके अंदर हमने डिस्कस किया था कि, अ, जो हमारे मूवमेंट ग्रुप्स होते हैं या interest groups होते हैं वो कैसे होते हैं और पॉलिटिकल पार्टीज से उनका क्या अंतर होता है। कि मतलब हमको यूजुअली समझ नहीं आता कि interest group, movement group, political party सब एक जैसी तो लगती है, क्या अंतर है, क्या सिमिलैरिटी है। तो ये हमने पिछले वाले वीडियो में डिस्कस किया। अब इस पर्टिकुलर वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं, इंटरेस्ट ग्रुप के बारे में बात करने वाले हैं। interest groups में दो तरीके के interest groups हमको देखने को मिलते हैं, एक तो Sectional इंटरेस्ट ग्रुप और एक Public Interest ग्रुप, ठीक है। तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि आखिर ये होता क्या है और किस तरीके से, अ, ये एक दूसरे से अलग है, ठीक है। अब जैसे नाम से ही हमको समझ में आ रहा है, कई चीज़ें ना नाम से ही समझ आ जाती है, ऐसे रटने की ज़रूरत हमको पड़ती नहीं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि Sectional इंटरेस्ट ग्रुप है और यहाँ देख सकते हैं कि Public इंटरेस्ट ग्रुप है, है ना। तो इंटरेस्ट ग्रुप के बारे में हम क्या पढ़ के आए थे, interest groups ऐसे ग्रुप्स होते हैं जिसके अंदर सिमिलर इंटरेस्ट के लोग इकट्ठे होते हैं। एक कोई मुद्दा आया, उनको लगा कि यार इससे तो, आ, दिक्कत हो सकती है, है ना, तो हमको क्या करना चाहिए, इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए या इसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए, है ना। हालांकि वो पॉलिटिकल इलेक्शंस और पावर, गवर्नमेंट पावर से उनको कोई लेना देना नहीं होता, उनको तो अपनी बात रखनी होती है और गवर्नमेंट पॉलिसीज में जिस भी मुद्दे पे वो बात करें उस पर चेंजेस वो चाहते हैं, है ना। तो ये इंटरेस्ट ग्रुप हो गए। अब Sectional इंटरेस्ट ग्रुप कैसा होगा, जो कि एक पर्टिकुलर सेक्शन के इंटरेस्ट की बात करता हो, है ना। आ, मतलब उनका मुद्दा ऐसा होगा कि जैसे मैं हूँ, है ना, अब मैं स्टूडेंट हूँ, ठीक है, अब मेरे को ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसी चीज़ आई या कुछ ऐसी चीज़ हो रही है जिससे स्टूडेंट्स को काफ़ी नुकसान हो रहा है या परेशानी हो रही है, है ना। तो मैं भी ये चीज़ सोच रही हूँ, मेरे साथ साथ में दूसरे स्टूडेंट्स भी ये चीज़ सोच रहे हैं, हमको लग रहा है कि इसके ऊपर कुछ करना चाहिए। तो हमने क्या किया, हमारा इंटरेस्ट ग्रुप बना लिया। अब हम चाहते हैं कि इस पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर, जैसे मान लो होमवर्क हो गया, है ना, कि नहीं हमसे तो लिखते नहीं बनता, हमको तो बहुत परेशानी होती है और हमको तो बहुत सारा काम करना पड़ता है। एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ, कर मत लेना है ऐसे, ठीक है। तो हमको ऐसा लग रहा है कि सारे के सारे स्टूडेंट्स को ही ऐसा लग रहा है। अब हमने क्या कर लिया, हमारा एक इंटरेस्ट ग्रुप बना, हमारा एक इंटरेस्ट ग्रुप बना लिया कि हमको हमारे स्कूल से क्या करनी है, ये चीज़ बात करनी है और ये चीज़ हमको हटवानी है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हम बात करने जाएंगे। अब हमको पॉलिटिक्स और इससे कोई लेना देना नहीं है कि हम इलेक्शन लड़े आगे जाके। अभी हमको तो सिर्फ ये करना है कि हमारा होमवर्क जो है वो कम कर दिया जाए या ख़त्म ही कर दिया जाए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम बात करने जाएंगे और इस चीज़ को आगे बढ़ाएंगे। तो इसके अंदर हम क्या करें, हम एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी की बात कर रहे हैं और हमको आ, मतलब सबसे मतलब नहीं है कि सब क्या चाहते हैं या सबको क्या दिक्कत है क्या नहीं, हम चाहते हैं कि बस हमारा भला हो जाए, है ना। ये जो, जो भी मुद्दे हैं इससे हम बाहर निकल जाएं और हमारा जो भी हम बोल रहे हैं इस चीज़ को आप चेंज कर दो। तो ये क्या है, ये Sectional इंटरेस्ट ग्रुप होता है। अब ये मैंने आपको छोटा सा छोटा एग्जाम्पल दिया है ये, लेकिन कई बार मुद्दे जो है वो काफ़ी सीरियस होते हैं और वाकई में उसके ऊपर चेंजेस लाने की ज़रूरत होती है। तो क्या करते हैं, जैसे कि ट्रेड यूनियन वाले हो गए, फैक्ट्री वर्कर्स हो गए, उनको ऐसा लग रहा है कि यार उनके साथ में बहुत गलत हो रहा है, जैसे उनके सेफ्टी मेजर्स का ध्यान नहीं रखा जा रहा किसी फैक्ट्री में, है ना, सिर पे कैप वगैरह नहीं दी जा रही है, अब ऐसे में कुछ ऊपर से गिर गया, सिर पे लग गई तो परेशानी हो जाएगी, है ना, <coughs> सॉरी परेशानी हो जाएगी। तो फिर वो लोग क्या करते हैं, वो लोग सारे के सारे जुड़ जाते हैं, ट्रेड यूनियन वाले सारे के सारे जुड़ जाएंगे और फिर उसके बारे में बात करेंगे और फिर या तो गवर्नमेंट से बोलेंगे या उनकी फैक्ट्री वालों से बोलेंगे कि हमारे लिए ऐसे प्रोविजन लाए जाए जिसमें हमारी सेफ्टी का ध्यान रखा जाए। सॉरी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये सेक्शनल इंटरेस्ट ग्रुप हो गए, जो कि क्या करते हैं, they seek to promote the interest of particular section और ग्रुप ऑफ सोसाइटी, ठीक है, पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ ग्रुप और सोसाइटी की बात करते हैं। इनका कंसर्न ये होता है कि इनका काम हो जाए। अब जैसे ट्रेड यूनियन वाले हैं तो वो तो यही चाहेंगे ना कि उनकी सेफ्टी वाले के लिए बात हो जाए, वो पूरी जगत जनता के लिए क्यों बात करेंगे, उनके पास में उनके खुद के काम भी है, है ना। तो उनको ऐसा है कि वो जो मुद्दा उठाए हैं उसके ऊपर काम हो जाए, तो वो एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी के लिए बात करते हैं। The principal concern is betterment and wellbeing of their members, not society in general, ठीक है। मतलब उनको पूरे ओवरऑल सोसाइटी से कोई लेना देना नहीं है और नहीं होता है ऐसा। उनको ये चाहिए कि उन्होंने जो ग्रुप बनाया है, जो ट्रेड यूनियन का ग्रुप बनाया है, जो उनकी डिमांड है उसको पूरा कर दिया जाए, है ना। वो अपने मेंबर्स का भला हो जाए इतना वो सिर्फ चाहते हैं, बाकी वो सोसाइटी में ही चेंज लेकर आओ ये ऐसा कोई मुद्दा उनका नहीं होता, है ना। अभी वो ये चाहते हैं कि उनकी पर्टिकुलर फैक्ट्री के लिए उनको, उनकी फैक्ट्री के वर्कर के लिए उनको क्या चाहिए, सेफ्टी मेजर्स चाहिए, तो वो चीज़ ले आए, ठीक है। ये क्या हो गया, ये सेक्शनल इंटरेस्ट ग्रुप हो गए, जैसे ट्रेड यूनियन हो गए, अपने बिजनेस एसोसिएशंस हो गए, प्रोफेशनल्स हो गए, लॉयर्स हो गए, डॉक्टर्स हो गए, ठीक है, क्लियर समझ में आया। तो ये फैक्ट्री वर्कर की बात हुई। अब वहीं पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप्स की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, जो कि अब यहाँ पे हमको क्या समझ में आ रहा है, यहाँ पे सेक्शन था यानी कि एक छोटा सेक्शन की बात होगी। अब यहाँ पर ऐसे लोग होंगे जो बड़े मुद्दों की बात करते हैं, पब्लिक के इंटरेस्ट की बात करते हैं। जैसे मैंने पिछले स्टोरी में आपको नर्मदा बचाओ आंदोलन की कहानी सुनाई थी, है ना, तो उसमें आप समझ सकते हो ना। चलो अभी उसको हम रखते हैं, अभी आप सिंपली ये चीज़ समझो, है ना, उसको तो हमने समझ लिया था। अभी आप ये समझो कि ये पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप्स जो होते हैं ये आ, सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन की बात नहीं रखते, ये चाहते हैं कि जनरल इंटरेस्ट पे बात हो और ओवरऑल चेंज लाया जाए, है ना, सारे के सारे लोगों का चेंज जो है वो लाया जाए। Collective rather than selective good इनका मुद्दा होता है, है ना, कि बात हो तो सभी का भला हो, सिलेक्टिव गुड की हमको बात नहीं करनी है, सारे के सारे जो है वो आ, इस चीज़ पे काम होना चाहिए हर जगह पर। अब जैसे मान लो कि जैसे हमने मिड डे मील की बात की थी, है ना, कि जो एक स्टेट था तो वहाँ पर ये परेशानी हो रही थी कि वहाँ पे ड्रॉट पड़ गया था, सूखा पड़ गया था। अब सूखा पड़ गया था तो वहाँ के लोगों के पास में सरकार की तरफ से ऐसा बोला गया या सरकार के कुछ एजेंट्स ने ऐसा बोला या राशन शॉप्स वालों ने ऐसा बोला कि अनाज है ही नहीं, है ना, जबकि अनाज जो है वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में स्टोर हाउसेज में पड़े थे और सड़ रहा था, है ना। तो ऐसे में एक पीआईएल दा, दायर की गई, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ठीक है। तो एक दूसरे बंदे ने दायर की कि यार ये इसकी वजह से ये जो सूखा पड़ा है इसकी वजह से लोगों को समय पे खाना नहीं मिल रहा है, इवन बच्चों को समय पे खाना नहीं मिल रहा है और बहुत सारा अनाज जो है वो ऑलरेडी गोडाउन्स में सड़ रहा है, तो ये गलत है और बच्चों को मिड डे मील जो है वो शुरू होनी चाहिए कहाँ पर, स्कूलों में। तो उन्होंने देखा तो एक तरफ से, उनको ये आइडिया कहीं एक आध स्कूल में ध्यान आया होगा या उन्होंने देखा होगा कि यार बच्चे बहुत परेशान हो रहे हैं, राशन तो ऐसा कैसा पड़ा है गोडाउन्स में, तो उन्होंने उठाया तो एक जगह से मुद्दा, लेकिन फिर उनको क्या समझ में आया कि ये स्थिति सिर्फ यहाँ नहीं है और बहुत सारी जगह पर भी है, है ना। तो उन्होंने ओवरऑल के लिए, कलेक्टिव गुड के लिए क्या किया, उन्होंने आ, इस मुद्दे को उठाया और मिड डे मील की जो है वो शुरुआत की करवाई गई, ठीक है, समझ में आया। अगर वही चीज़ वो सिर्फ उस पर्टिकुलर स्कूल के लिए कराते तो वो सेक्शनल इंटरेस्ट ग्रुप कहला, कहलाए जाते, लेकिन उन्होंने पब्लिक के लिए बात की, ओवरऑल सोसाइटी के लिए बात की, इन जनरल बात की कि ऐसा होता है, मिड डे मील शुरू करनी चाहिए ताकि बच्चे जो है वो कम से कम खाने के लालच में तो स्कूल आए, और वैसे भी उनको न्यूट्रिशन इतने घर घरों में नहीं मिल पाते, पुअर फैमिलीज होती है तो वो शुरुआत के जो समय पर बच्चों को नीड्स होती है न्यूट्रिशन की वो नहीं अवेलेबल हो पाती, तो वो उनको स्कूलों से दिया जाना चाहिए, है ना। तो ऐसी शुरुआत की गई। तो ये क्या है, ये पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप हो गया, मतलब लोगों के इंटरेस्ट की बात हुई, सिलेक्ट कलेक्टिव गुड की बात हुई, पूरी सोसाइटी की बात हुई, है ना। They promote collective rather than selective good, they aim to help groups other than their own members, है ना। उनके मेंबर्स मतलब ऐसा नहीं है जैसे यहाँ पर अभी हमने देखा कि अगर फैक्ट्री वर्कर्स की हम बात करें कि फैक्ट्री वर्कर्स क्या चाहते हैं कि उनकी सेफ्टी की बात हो, तो वो उन्होंने जो ग्रुप बनाया है उनके मेंबर्स की भलाई वो अभी फ़िलहाल चाह रहे हैं। लेकिन पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ अपने मेंबर की भलाई चाहता हो, वो पूरी की पूरी सोसाइटी की भलाई चाहते हैं और even most of the time अपने मेंबर्स को छोड़ के वो पूरी की पूरी सोसाइटी की भलाई चाहते हैं। अब जैसे आप मान लो बामसेफ की अगर हम बात करें तो नहीं, हाँ फेडिकॉर की देख लो या बामसेफ देख लो, कई बार ऐसा होता है कि देखो दोनों चीज़ होती है, दोनों चीज़ इसके अंदर आप ले सकते हो कि एक तो वो अपने मेंबर्स के साथ साथ पूरी सोसाइटी के भले की बात चाहेंगे, है ना, और कई बार ऐसा होता है कि वो अपने आप को छोड़कर दूसरे मेंबर्स की भी बात करना चाहते हैं। जैसे कि अगर बॉन्डेज लेबर वर्कर की बात हो गई कि यार आ, कोई बॉन्डेज लेबर है या फिर कोई से लेबर्स है जिनको परेशान किया जा रहा है या उनको वेजेस नहीं दिए जा रहे हैं या फिर उनका काम नहीं हो रहा, तो कोई दूसरा ऑर्गेनाइजेशन ने अगर देखा कि यार ऐसा लेबर्स के साथ में हो रहा है, तो फिर वो क्या करेंगे, उनका मुद्दा सरकार तक लेके जाएंगे कि नहीं ये सारे, और ऐसा सिर्फ यहाँ पर नहीं है, बहुत सारे लेबर्स हैं जिनके साथ में ऐसा होता है, तो आप ये चीज़ इसके ऊपर पॉलिसी डिसीजन बनाओ। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो भी बॉन्डेज लेबर का ही ग्रुप हो, वो ह्यूमन राइट्स का भी ग्रुप हो सकता है जो कि बॉन्डेज लेबर की मदद कर रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इस तरीके से भी होता है। मतलब वो कई बार खुद के ग्रुप को छोड़ के कलेक्टिव की भी बात करते हैं और कई बार उनका खुद का ग्रुप भी इन्वॉल्व होता है। जैसे बामसेफ की अगर हम बात करें तो बामसेफ क्या है, backward and minority community employees federation है ना, जो बैकवर्ड और माइनॉरिटी कम्युनिटी के एम्प्लॉयज़ होते हैं उनका एक फेडरेशन बना हुआ है। तो अब ये चाहते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन ना हो माइनॉरिटीज़ कम्युनिटी के लोगों के साथ में एट वर्क, है ना। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने ऑर्गेनाइजेशन बनाया, और ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ उन्हीं के ऑर्गेनाइजेशन के लोगों के डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ है, ये ओवरऑल सोसाइटी के ऑर्गेनाइजेशन, ये सोसाइटी में जितने भी बैकवर्ड कम्युनिटी के लोग हैं जो कि काम करते हैं उनके साथ में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ये ये बात करते हैं। तो इनके साथ में इनका खुद का भी फायदा है, मतलब खुद को भी न्याय दिलवाना चाहते हैं, साथ ही साथ में पूरी सोसाइटी को भी न्याय दिलवाना चाहते हैं। तो ये क्या हो जाते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप हो जाते हैं। अब एक बार सेक्शन और पब्लिक दोनों में मैं आपको सिंपल सा डिफरेंस फिर से समराइज कर देती हूँ। Sectional Interest Groups ऐसे ग्रुप्स होते हैं जो कि, अ, इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं पॉलिसीज को, ठीक है, गवर्नमेंट में इन्फ्लुएंस डालना चाहते हैं, लेकिन किसी एक सेक्शन के लिए सिर्फ, उनको सोसाइटी या ऐसा कुछ जनरल इंटरेस्ट के लिए काम नहीं करना है, उनको सिर्फ एक सेक्शन, सेक्शन की बात करनी है कि ये इन, इस ग्रुप को ये परेशानी हो रही है या इन लोगों को ये परेशानी हो रही है, तो फिर हमको ऐसा ऐसा आप कर दो, है ना, तो ये Sectional Interest Group कहलाएगा, ठीक है। जैसे कि क्या हो गया, ट्रेड यूनियन, बिजनेस, स्कूल के पीपल, लॉयर्स, ये सब हो गए। वहीं Public Interest Groups जो होते हैं ये गवर्नमेंट में इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं, है ना, और कुछ चेंजेस दिलवाना चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ खुद के लिए बल्कि पूरी सोसाइटी के लिए। अब ऐसा भी हो सकता है कि वो खुद के साथ साथ पूरी सोसाइटी के लिए बात करे या फिर खुद को छोड़ के पूरी सोसाइटी के लिए बात करे, लेकिन वो करते बात पूरी सोसाइटी के लिए, है ना, इन जनरल, मतलब सभी लोगों के लिए वो मुद्दे को ठीक करना चाहते हैं और वही उनका कलेक्टिव गुड लाना उनका एक सोल मोटिव होता है। जैसे कि बामसेफ हो गया, फेडेकॉर हो गया, फेडेकॉर हमने अभी देखा था बोलीविया के केस में, है ना, तो इन्होंने क्या किया, पूरे बोलीविया की बात की, ठीक है। तो ऐसा है, क्लियर है, समझ में आया? पब्लिक इंटरेस्ट और Sectional Interest दोनों क्लियर है। यही होता है पब्लिक और Sectional Interest, इससे ज़्यादा अच्छे से हम नहीं समझ सकते इस चीज़ को। काफ़ी इजीली मैंने आपको दोनों स्टोरीज और कुछ एक्स्ट्रा स्टोरीज देके भी समझाने की कोशिश की ताकि क्लियर दिमाग में एकदम बढ़िया से घुस जाए, फिट हो जाए, ठीक। अब जब अगर आंसर लिखने की बात आती है, डिफरेंस करने की बात आती है, तो पॉइंट्स तो आपके पास में है ही, और हिंदी में भी हमने समझ लिया, ठीक है। इसी तरीके से Magnet Brains पे सारी चीज़ें एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, बढ़िया से आप चीज़ों को समझ सकते हो Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट पे और यूट्यूब पे। हिंदी मीडियम चैनल भी हमारा बन चुका है, तो आप इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो। किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक NTSE, olympiad, English medium, Hindi medium, सभी कुछ आपके लिए एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। बढ़िया से पढ़ते रहो, चीज़ों को समझते रहो, दिमाग में एकदम क्लियर रखो, टू द पॉइंट, है ना। और पहले हिंदी में समझो, बातों जैसे, जैसे नॉर्मल बातचीत करते हैं कि नहीं हम समझाने के लिए, वैसे समझो तो एकदम दिमाग में फिट हो जाएगा। फिर आंसर्स अगर निकालना है तो स्लाइड्स है ही, है ना, इसी तरीके से बनाई है ताकि आपको टू द पॉइंट सारी चीज़ें मिल जाए। क्लियर? और उसके बाद में एनसीईआरटी से भी थोड़ा सा पढ़ लिया करो, क्योंकि शब्द हमको अच्छे से मिल जाते हैं आंसर्स लिखने के लिए। ठीक है, अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.